तो सब सब लोगों को पता ही होगा कि इंडियन आर्म फोर्सेस को मॉडर्नाइज करने के लिए गवर्नमेंट के तरफ से लगातार अलग अलग इनिशिएटिवों को लिया जा रहा है, जिनमें इंडिजीनियस हथियारों के डेवलपमेंट से शुरू करके इंडिजीनियस हथियारों के प्रोक्योरमेंट तक शामिल है। और हाल ही में ही ऐसे ही एक मॉडर्नाइजेशन के लिए मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस की तरफ से एक मेगा डील के ऊपर हस्ताक्षर किया गया है। रिपोर्ट में दावा किया जा रहा है कि ये जो मेगा डील है ये करीबन $2.5 बिलियन का है, जिसके अंतर्गत इंडियन आर्म फोर्सेस के लिए बड़े मात्रा में BrahMos मिसाइलों को खरीदा जाएगा। और दोस्तों इसके बारे में जानकारी Defense Ministry के एक प्रेस रिलीज में दिया गया है और दावा किया जा रहा है कि ये जो कॉन्ट्रैक्ट है ये असल में इंडिया और रशिया के ज्वाइंट वेंचर वाले कंपनी मतलब BrahMos Aerospace के साथ किया गया है, जिसके अंतर्गत BrahMos Aerospace इन मिसाइलों का सप्लाई करेगा। अब दोस्तों ये जो $2.5 बिलियन का डील है ये असल में एक डील नहीं बल्कि दो अलग अलग डील है, जिनमें सबसे बड़ा डील $2.36 बिलियन का है और इस डील के अंतर्गत BrahMos Aerospace के तरफ से मिसाइलों को Indian Navy के कॉम्बैट और एक्सरसाइजेस के लिए सप्लाई किया जाएगा, जबकि दूसरे और एक डील के अंतर्गत करीबन 120 मिलियन डॉलर का BrahMos मिसाइलों को या फिर कहे तो मिसाइलों के इक्विपमेंटों को खरीदा जाएगा और इससे कुल मिला के अगर देखा जाए तो करीबन $2.48 बिलियन होता है। हालांकि दोस्तों Defense Ministry की तरफ से केवल मात्र इसी एक डील के ऊपर हस्ताक्षर नहीं किया गया है, बल्कि शुक्रवार के दिन Defense Ministry कई सारे डीलों के ऊपर हस्ताक्षर किया है, जिसका कुल वैल्यू $4.7 बिलियन है और दावा किया जा रहा है कि इनमें से ज्यादातर जहां पे हथियार BrahMos Aerospace से खरीदा जा रहा है तो वहीं पे एक अन्य डील में Indian Air Force को मजबूत करने के लिए Hindustan Aeronautics Limited से RD-33 जेट इंजनों को भी खरीदा जाएगा, जो कि Indian Navy के MiG-29 एयरक्राफ्टों में इस्तेमाल होगा। बेसिकली दोस्तों इन इंजनों का उपयोग MiG-29 एयरक्राफ्टों के लाइफ को एक्सटेंड करने के लिए किया जाएगा, ताकि इन एयरक्राफ्टों को Indian Air Force के द्वारा और कुछ लंबे समय तक इस्तेमाल किया जा सके। और दोस्तों इन एयरक्राफ्टों को और लंबे समय तक इस्तेमाल करने के पीछे असल मकसद Indian Air Force के मीडियम वेट एयरक्राफ्ट मतलब तेजस मार्क टू एयरक्राफ्टों को तैयार कर लेना और तब तक Indian Air Force के स्ट्रेंथ को ना गिरने देना। और रिपोर्टों में यह भी दावा किया जा रहा है कि असल में ये जो इंजन खरीदा जाएगा ये रशियन ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर से खरीदा तो जाएगा, लेकिन ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी के अंतर्गत मतलब इन इंजनों को भारत में ही निर्माण किया जाएगा। और दोस्तों इससे एक तरीके से जो आत्मनिर्भर भारत का संकल्प है वो तो मजबूत होगा ही, साथ में इन इंजनों के डील के साथ अब भारत टोटल दो अलग अलग इंजनों के डील के साथ आगे बढ़ रहा है, जिनमें दूसरा इंजन का डील असल में F414 इंजनों का डील है और उन इंजनों को भी भारत में ही मैन्युफैक्चर किया जाना है और वो भी ट्रांसफर ऑफ टेक्नोलॉजी के साथ। और दोस्तों इसके अलावा बताया जा रहा है कि L&T जैसे प्राइवेट कंपनी के साथ भी मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के द्वारा दो अलग अलग डील के ऊपर हस्ताक्षर किया गया है, जिनमें सबसे पहला डील 925 मिलियन डॉलर का है और इस लागत से आर्म फोर्सेस के लिए L&T कंपनी से शॉर्ट रेंज एयर डिफेंस सिस्टमों को जहां पे खरीदा जाएगा तो वहीं पे दूसरा डील 690 मिलियन डॉलर का है और दोस्तों इस पैसे से हाई पावर रेडरों को खरीदा जाएगा।
माना जा रहा है कि ये जो रडार है ये असल में Indian Air Force के द्वारा लाइन ऑफ कंट्रोल और लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल के नजदीक इस्तेमाल किया जा सकता है और इन रडारों के इस्तेमाल से पुराने हो चुके रडारों को रिप्लेस किया जाएगा। पर दोस्तों इन सभी डीलों में BrahMos मिसाइलों का डील सबसे बड़ा और सबसे महत्वपूर्ण डील है, क्योंकि ये जो मिसाइल है ये अपने आप में ही काफी खास है और आप लोगों को पता ही होगा कि ये जो मिसाइल है ये कितना ताकतवर मिसाइल है। दोस्तों इन मिसाइलों का डेवलपमेंट भारत और रशिया के ज्वाइंट वेंचर मतलब BrahMos Aerospace के द्वारा किया गया है। और आप लोगों को ये भी बता दूं कि इस ज्वाइंट वेंचर में भारत का defence research and development organisation और रशिया के एनपीओ का साथ है और इस ज्वाइंट वेंचर का करीब करीब 50.5% शेयर भारत के पास है, जबकि 49.5% शेयर रशिया के पास है। और इन्हीं कारणों की वजह से BrahMos Aerospace जो है उसके ऑफिस और उसके प्रोडक्शन फैसिलिटी भी भारत में ही है। दोस्तों Brahmos missile को जब भारत और रशिया के द्वारा बनाया गया था तब इसे 290 किलोमीटर रेंज के मिसाइल के रूप में बनाया गया था, क्योंकि भारत तब एमटीसीआर मतलब मिसाइल टेक्नोलॉजी कंट्रोल रिजिम का हिस्सा नहीं था, जिन कारणों की वजह से 300 किलोमीटर के अधिक रेंज वाले मिसाइल का टेक्नोलॉजी रशिया भारत को नहीं दे सकता था। पर साल 2016 में भारत एमटीसीआर का मेंबर बनने के बाद Brahmos missile के रेंज को एक्सटेंड किया गया और करीबन साढ़े चार सौ किलोमीटर तक इसके रेंज को बढ़ाया गया, जो कि अब इंडियन आर्म फोर्सेस में सर्विस में है और हाल ही में इसके 900 किलोमीटर रेंज वाले वेरिएंटों का भी टेस्ट किया गया है और इसे एक्सटेंडेड रेंज Brahmos missile कहा जा रहा है, जो कि जल्द ही इंडियन आर्म फोर्सेस के बेड़े में शामिल हो जाएगा और शायद सबसे पहले इसे Indian Navy के बेड़े में शामिल किया जाए। अब दोस्तों एक तरफ जहां पे इंडिजीनियस हथियारों को लेकर भारत की तरफ से लगातार एक के बाद एक बड़े डीलों के ऊपर हस्ताक्षर किया जा रहा है, तो वहीं पे दूसरी तरफ कुछ विदेशी कंपनियों के द्वारा ऐसे हथियारों के डेवलपमेंट के ऊपर अड़ंगा लगाया जा रहा है, जिनमें जर्मनी के एमटीयू जैसे कंपनी का जिक्र फिलहाल के दिनों में सबसे अधिक हो रहा है। आप लोगों को पता ही होगा कि किस तरीके से जर्मनी के एमटीयू कंपनी के तरफ से टैंक के इंजनों के डिलीवरी को डिले करने के कारण अब बताया जा रहा है कि अर्जुन मार्क वन ए टैंकों के डेवलपमेंट और इसके सप्लाई में भी बड़ा डिले हो सकता है। पर वहीं पे अब साथ ही साथ पैरेलली ये भी खबर आ रहा है कि एमटीयू कंपनी के इस तरीके के दगाबाजी के बाद जर्मनी के तरफ से भारत को बार बार ये एश्योर किया जा रहा है कि भारत को हथियार एक्सपोर्ट करने के जो टर्म्स एंड कंडीशन है उसे जर्मनी के तरफ से और आसान किया जाएगा। बेसिकली दोस्तों जर्मनी को शायद ये महसूस हो गया है कि इस तरीके के दगाबाजी के बाद भारत के द्वारा जर्मनी के कंपनियों के ऊपर शायद आने वाले समय में और भरोसा ना किया जाए। और दोस्तों अब भारत के सामने ऑल्टरनेटिव के रूप में कई सारे देश है, मतलब अगर जर्मनी इस तरीके का कोई हथकंडा अपनाता है जिससे कि भारत को नुकसान होता है तो इससे असल में भारत को नुकसान नहीं होगा, बल्कि आने वाले समय में कई सारे टेंडरों में जर्मनी का नुकसान होगा। फिलहाल देखा जाए तो जर्मनी टैंकों के इंजनों के अलावा भारत के सबमरीनों के प्रोजेक्ट में भी पार्टिसिपेट कर रहा है और शायद टैंकों के इंजन के इस क्राइसिस के बाद जर्मनी को ये महसूस हो रहा होगा कि सबमरीन के डील से भी जर्मनी को हाथ धोना पड़े और इन्हीं वजह से माना जा रहा है कि जर्मनी के तरफ से इस तरीके से भारत को भरोसे में लेने का प्रयास किया जा रहा है। बेसिकली दोस्तों हाल ही में जर्मनी के डिप्यूटी फॉरेन मिनिस्टर की तरफ से अपने एक बयान में बताया गया है कि जर्मन गवर्नमेंट के द्वारा भारत के साथ जो एक्सपोर्ट कंट्रोल रूल है उसे और आसान किया जाएगा, जिससे कि भारत के द्वारा जर्मनी के कंपनियों से हथियारों को खरीदना और आसान हो जाएगा और जर्मनी के कंपनियों के हथियारों के एक्सपोर्ट भी भारत के अंदर बढ़ेगा। अब दोस्तों, जर्मनी के वरिष्ठ अधिकारियों के तरफ से भारत और जर्मनी के एमटीयू के इंजन के इस क्राइसिस के बाद अपने कई सारे बातों में इन सभी चीजों को डाइल्यूट करने का प्रयास किया जा रहा है और उनके तरफ से दिया गया बयान के मुताबिक जर्मनी के जो हथियारों के एक्सपोर्ट कंट्रोल लॉज है वो काफी स्ट्रांग है और इन्हीं कारणों के वजह से ऐसे मुश्किलें आ रहा है। पर जर्मनी के डिप्यूटी फॉरेन मिनिस्टर के तरफ से अपने बयान में भारत और जर्मनी के स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप काफी बातों को रखा गया, जो कि एक तरीके से दर्शाता है कि अब जर्मनी खुद टेंशन में आ चुका है। हालांकि दोस्तों, जर्मनी के तरफ से टैंकों के इंजन को लेके जो मुश्किल पैदा किया गया है, शायद इसके बारे में भारत को पहले से ही भनक लग गया था और इन कारणों के वजह से जोरावर लाइट टैंकों को रोल आउट करने से कुछ दिन पहले ही एमटीयू के इंजनों के जगह में इन टैंकों में भारत के तरफ से कॉमन्स के इंजन मतलब अमेरिकी इंजनों को इस्तेमाल करने के बातों को रखा गया, जिसके वजह से जोरावर लाइट टैंकों के प्रोजेक्ट पे थोड़ा तो डिले हुआ है, पर एटलीस्ट इन टैंकों को निर्माण करने के बाद अगर जर्मनी के तरफ से इंजनों के सप्लाई को लेके बाधा पैदा किया जाता तो इससे ये टैंक के प्रोजेक्ट और भी डिले हो सकता था। पर भारत के पास शायद वो मौका नहीं था जिससे कि अर्जुन मार्क वन ए टैंकों को सुरक्षित रखा जा सके। पर अब रिपोर्टों में दावा किया जा रहा है कि जर्मनी के एमटीयू इंजनों के सप्लाई को रोकने के बाद भारत के द्वारा अब अपने खुद के इंजनों के डेवलपमेंट को तेज कर दिया गया है, जिससे कि जल्द ही भारत के पास डेढ़ हजार हॉर्स पावर का एक टैंक इंजन आ जाएगा। और कुछ रिपोर्टों के मुताबिक तो ऑलरेडी इन इंजनों के इंटरनल ट्रायल को शुरू कर दिया गया है, जिससे कि माना जा रहा है कि एमटीयू के इंजन को लेकर अगर भारत की तरफ से इंतजार किया जाता है तो अर्जुन मार्क वन ए टैंकों का प्रोजेक्ट जहां पे चार साल डिले होगा, तो वहीं पे अगर स्वदेशी इंजन के लिए भारत इंतजार करता है तो उससे पहले ये जो Arjun mark one A tank है ये तैयार हो जाएगा। पर दोस्तों, अगर जर्मनी की तरफ से अपने रवैया को सुधारा नहीं जाता है तो ये बात तो तय है कि जर्मनी को प्रोजेक्ट 75 आई मतलब Indian Navy के नेक्स्ट जनरेशन के छह डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीनों के प्रोजेक्ट से हाथ धोना पड़ेगा। और दोस्तों, ये जो प्रोजेक्ट है ये करीबन पांच बिलियन डॉलर का प्रोजेक्ट है और फिलहाल जर्मनी इस प्रोजेक्ट को गवर्नमेंट टू गवर्नमेंट डील के अंतर्गत संपूर्ण करना चाहता है। पर वहीं पे जब से इस प्रोजेक्ट में स्पेन का एंट्री हुआ है तब से भारत के सामने ऑप्शन के रूप में फिलहाल दो सबमरीन है और दोनों ही क्षमता के मामले में भारत के जरूरतों को पूरा कर सकता है। और जर्मनी के रवैये के कारण अब जर्मन गवर्नमेंट को महसूस हो रहा है कि शायद भारत की तरफ से भी कुछ कड़ा कदम उठाया जाएगा, जिससे कि जर्मनी के हथियारों के ओर लेके बड़ा झटका मिल सकता है। हालांकि इसके अलावा भी अगर देखा जाए तो जर्मनी भारत के कई सारे व्हीकलों के लिए इंजन और कई सारे अन्य इक्विपमेंटों का सप्लाई करता है। और दोस्तों, मेरा मानना यह है कि जर्मनी जैसे देश जो कि समय पड़ने पर धोखा दे सकता है, उससे इस तरीके के डील से भारत को दूर ही रहना चाहिए। दोस्तों, आप लोगों को क्या लगता है कि जर्मनी के तरफ से अचानक से अपने हथियारों के एक्सपोर्ट के रूल को भारत के लिए आसान करने का बातों को क्यों रखा गया है? और दूसरी तरफ BrahMos मिसाइलों को खरीदने को लेकर ये जो $2.5 बिलियन का एक बहुत बड़ा mega deal ministry of defence की तरफ से अंजाम दिया गया है, ये इंडियन आर्म फोर्सेस को कितना मजबूत कर सकता है? कमेंट करके अपने राय अवश्य दीजिए। दोस्तों, आज के इस वीडियो को यहीं पे ही करते हैं समाप्त। किसी और एक दिन किसी और एक वीडियो में मिलेंगे, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।